यदि आपको हमारे चैनल के नोटिफिकेशंस नहीं मिलते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाने के बाद ये बेल आइकॉन पर ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। तो दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपको 200 तक करा दिए थे क्वेश्चन, ये होगा आप, आपका पार्ट 3। इसमें 201 से लेकर 300 तक के क्वेश्चन करेंगे। जिसने दो वीडियो नहीं देखे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा दोनों ही वीडियो की, या फिर वीडियो के अंत में आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को, सुपर फास्ट करेंगे 100 क्वेश्चन, तो प्लीज़ पूरे वीडियो ज़रूर देखिएगा। सल्तनत काल में किले की सेना के खर्च के लिए निर्धारित भूमि को क्या कहा जाता था? तो मफरूज़ कहा जाता था। सल्तनत कालीन प्रांत की सेना क्या कहलाती थी? तो हशम अतराफ कहलाती थी। ग्वालियर अभिलेख के अनुसार अरबों को सिंध से आगे बढ़ने से किसने रोका था? तो नागभट्ट ने रोका था अरबों को सिंध से आगे बढ़ने के लिए। ब्रेडन वुड्स सम्मेलन के परिणाम स्वरूप किस अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संस्थान की स्थापना हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना हुई थी। गोल्डन हैंडशेक स्कीम किससे संबंधित है? तो स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से संबंधित है गोल्डन हैंडशेक। किस वित्तीय संस्था का संबंध भारत की कृषि एवं ग्रामीण वित्त की आवश्यकता तक ही सीमित है? तो नाबार्ड का संबंध सीमित है ग्रामीण कृषि और ग्रामीण वित्त की आवश्यकता। शिवारमन समिति की सिफारिशों के आधार पर किस बैंकिंग संस्था की स्थापना की गई थी? तो राष्ट्रीय ग्रामीण, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसको नाबार्ड कहा जाता है। कर सुधार समिति के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए थे? तो राजा चेलैया किए गए थे टैक्स रिफॉर्म कमेटी के अध्यक्ष। नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में की गई थी? तो छठवीं पंचवर्षीय योजना में की गई थी। औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो इंग्लैंड में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई थी। करेंसी एंड फाइनेंस पर वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा करेंसी एवं फाइनेंस वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है। जीएनपी और जीडीपी में क्या अंतर होता है? तो विदेश से शुद्ध साधन आय का अंतर होता है। कंपनी द्वारा लाभांश की घोषणा किस पर की जाती है? तो अभिदत्त पूंजी पर की जाती है, सब्सक्राइब्ड पूंजी पर। हिंदू वृद्धि दर किस वृद्धि दर से संबंधित है? तो राष्ट्रीय आय वृद्धि दर से संबंधित है। भारत के रत्न एवं आभूषणों के निर्यात में किसका अंश सर्वाधिक होता है? तो तराशे हुए हीरे का सर्वाधिक अंश है। पंचधारा योजना भारत के किस राज्य में संबंधित है? तो मध्य प्रदेश से संबंधित है पंचधारा योजना। मूडीज क्या है? तो अंतरराष्ट्रीय रेटिंग, रेटिंग एजेंसी है मूडीज। हायर एंड फायर नीति का संबंध किससे है? तो मुआवजा देकर कर्मचारियों की छटनी करने से है।
सप्तऋषि समिति का संबंध किससे है? तो स्वदेशी चाय उद्योग को सुदृढ़ बनाने के लिए सप्तऋषि समिति का गठन किया गया था। संघाई सहयोग संगठन कितने राष्ट्र सदस्य हैं संघाई सहयोग संगठन में? तो छह राष्ट्र हैं सदस्य। डो जोन्स या डाउ जोन्स किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर सूचकांक है? तो न्यूयॉर्क का है डाउ जोन्स या डो जोन्स। विश्व व्यापार संगठन मतलब डब्ल्यू टी ओ होता है, डब्ल्यू एच ओ गलत लिखा है, ये तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो डब्ल्यू टी ओ की सदस्य संख्या कितनी है? तो 157। भारत में अनवरत योजना किस अवधि के लिए बनाई गई थी? तो अठहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ तिरासी के लिए। भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक कौन सा है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक है। देश में सीमा शुल्क की अधिकतम दर क्या है? तो 20% सीमा शुल्क है अधिकतम दर। भारत में किस प्रकार के रासायनिक उर्वरकों की खपत सर्वाधिक होती है? तो नाइट्रोजन टाइप के जो उर्वरक होते हैं उनकी खपत सर्वाधिक होती है। भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तो तृतीयक क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है। महमूद गजनवी ने भारत पर प्रथम तथा अंतिम आक्रमण किस वर्ष किया था? तो प्रथम आक्रमण 1000 ईस्वी और अंतिम आक्रमण 1027 ईस्वी। राष्ट्रकूट किस राजवंश का उत्तराधिकारी राजवंश था? तो वाकाटक राजवंश का उत्तराधिकारी राजवंश था। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहाँ स्थानांतरित कर ली थी? तो मुंगेर, मुर्शिदाबाद से मुंगेर शिफ्ट हो गए थे। चोल शासक किस मत के संरक्षक थे? तो शैव मत के संरक्षक थे चोल शासक। चित्तौड़ अभियान के दौरान एक फारसी इतिहासकार अलाउद्दीन खिलजी के साथ गया था, वह कौन था? तो अमीर खुसरो। हड़प्पा संस्कृति में घोड़े की अस्थियां किस स्थल से प्राप्त हुई? तो सुरकोटदा से घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई हैं। संगम युग में रचित ग्रंथ तोलकम्पियम का विषय क्या है? तो तमिल व्याकरण विषय है। जूनागढ़ स्थित सुदर्शन झील का निर्माण किसने कराया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था। मिस्र के शासक टोलेमी ने डायनोसियस को दूत बनाकर भारत के किस शासक के पास भेजा था? तो बिंदुसार के पास भेजा था। अभिलेखों में देवनामप्रिय तथा प्रियदर्शी किस शासक को कहा गया है? तो अशोक को कहा गया है। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव से अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ था? तो गुप्त, उपगुप्त के प्रभाव से हुआ था। इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रत्न समझे जाने वाले अलाई दरवाजे का निर्माण किसने कराया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई दरवाजा का निर्माण कराया था। तुंगभद्रा तथा भीमा नदियां किसकी सहायक नदी है? तो कृष्णा नदी की सहायक नदी है तुंगभद्रा और भीमा। सलाल जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो चिनाब नदी पर स्थित है, जम्मू कश्मीर राज्य में सलाल विद्युत परियोजना। भारत के किस राज्य में जिप्सम सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो राजस्थान में जिप्सम सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। महाराष्ट्र का नासिक शहर किस नदी के किनारे है? किस नदी के तट पर है? गोदावरी नदी के किनारे है। सूर्य ग्रहण में पूर्ण सूर्य ग्रहण की अधिकतम अवधि कितनी होती है? तो सात मिनट चालीस सेकंड। हिमालय की किस चोटी का नाम सागरमाथा है? तो एवरेस्ट का नाम है। गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो पद्मा नाम से जाना जाता है गंगा नदी को।
तीस्ता नदी किस वृहद नदी व्यवस्था के अंतर्गत आती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी के अंतर्गत आती है तीस्ता नदी। किस नदी को बूढ़ी नदी कहा जाता है? तो गोदावरी नदी को कहा जाता है। सैन फ्रांसिस्को से व्लादिवोस्टोक के लिए न्यूनतम दूरी तय करने हेतु किस एक महासागर के ऊपर से उड़ान भरनी पड़ेगी? तो प्रशांत महासागर पार करना पड़ेगा। लहोत्से पर्वत श्रेणी किस देश में है? तो लहोत्से पर्वत श्रेणी नेपाल में है। धौलाधर तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य कौन सी घाटी स्थित है? तो कुल्लू घाटी है धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों को भी वेतन भू राजस्व के रूप में देने की प्रथा शुरू की थी? तो फिरोज तुगलक ने। तारीख ए फिरोज शाही की रचना किसने की थी? तो जियाउद्दीन बरनी ने की थी। कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस ने <clears throat> किस मुगल शासक के संबंध में विस्तृत चर्चा की थी? तो जहांगीर के संबंध में विस्तृत चर्चा की थी। सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो पंजाब, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक सिंधु घाटी फैली थी। हड़प्पा सभ्यता के लोग समाज के मुख्यतः प्रमुखतः किस चार वर्गों में विभक्त थे? तो विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक थे हड़प्पा सभ्यता के समय। महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो पाँच बिफोर क्राइस्ट। चित्राक्षर लिपि किस काल की लिपि है? तो सैंधव काल की लिपि है चित्राक्षर लिपि। विज्ञानवाद के प्रमुख आचार्य कौन है? तो वसुबंधु विज्ञानवाद के प्रमुख आचार्य हैं। चोल पांड्य और चेरों के संबंध में जानकारी मुख्यतः कहाँ से प्राप्त होती है? तो संगम साहित्य से प्राप्त होती है। महरौली अभिलेख से किस सम्राट के विषय में जानकारी मुख्यतः दी गई है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी दी गई है। भारत के सर्वप्रथम राष्ट्रीय शासक के रूप में जाने जाते हैं तो चंद्रगुप्त मौर्य को सबसे पहला राष्ट्रीय शासक जाना जाता है। शंकराचार्य ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो अद्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। विक्रमा, विक्रमांक देवचरित्र किसकी रचना है? तो बिल्हण की रचना है। सल्तनत काल में दीवान ए अर्ज़ कौन सा विभाग था? तो सैन्य विभाग था दीवान ए अर्ज़। एलिफेंट दर्रा किस देश में है? तो श्रीलंका में एलिफेंट दर्रा स्थित है। कैप केनेवर, कैनेवरल कहाँ, जहाँ से स्पेस शटल छोड़ा जाता है, किसके तट पर स्थित है? तो फ्लोरिडा के तट पर स्थित है कैप कैनेवरल, यहाँ से स्पेस शटल छोड़ा जाता है। भारत के किस स्थान से दो महत्वपूर्ण नदियाँ निकलती हैं और एक अरब सागर की तरफ, दूसरी बंगाल की खाड़ी की तरफ जाती है? तो अमरकंटक से नर्मदा नदी निकलती है जो कि अरब सागर, और सोन नदी जो कि बंगाल की खाड़ी तरफ जाती है, पटना के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। एक महान धार्मिक उत्सव महामस्तकाभिषेक किसके लिए किया जाता है? तो बाहुबली के लिए किया जाता है महामस्तकाभिषेक। विश्व के किस महाद्वीप से रेगिस्तान सीमा रेखा है? तो यूरोप में रेगिस्तान सीमा रेखा है। भारत की सीमा में स्थित एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी तो वैरन ज्वालामुखी है। अरल सागर किन दो देशों के बीच सीमा पर स्थित है? तो उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया के किस भाग में सवाना जलवायु पाई जाती है? तो क्वींसलैंड में उत्तरी भाग में पाई जाती है सवाना।
पाकिस्तान का रचना दो आब किन दो नदियों के बीच में है? तो चिनाब और रावी नदी के बीच में है। भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह कौन सा है? तो भील जनजातीय, गोंड गलत लिखा है, भील है, याद रखिएगा। भारत में पश्मीना ऊन किससे प्राप्त होती है? तो बकरी से प्राप्त होती है पश्मीना ऊन। ऊन। हरित गृह प्रभाव के प्रमुख स्रोत के रूप में कौन सी गैस सबसे प्रमुख मानी जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड मानी जाती है। अल्फा अल्फा क्या है? तो एक प्रकार की घास है। विश्व की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना लॉयड बैराज कहाँ स्थित है? तो पाकिस्तान में स्थित है। भारत के विशाल बंदरगाहों में से एक न्हावा शेवा किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। डोलड्रम स्थित है तो ये स्थित है फाइव पाँच जो है आपका नॉर्थ से पाँच साउथ अक्षांश के बीच में। स्वेज नहर को दो सिरों पर स्थित बंदरगाह कौन सी है? तो एक है पोर्ट सईद और दूसरी तरफ है स्वेज। बैलाडिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। बोल्टा नदी परियोजना किस देश में है? तो घाना देश में है। संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? तो चूना पत्थर का परिवर्तित रूप है संगमरमर। कौन सा देश दक्षिण का ब्रिटेन कहलाता है? तो न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। कौन सा शहर पूर्व का मोती कहलाता है? तो सिंगापुर को पूर्व का मोती कहा जाता है। काराकोरम राजमार्ग किन दो देशों के, किन दो देशों को जोड़ता है? तो पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है काला, काराकोरम। एल मिस्ट्री ज्वालामुखी किस देश में है? तो पेरू में है एल मिस्ट्री ज्वालामुखी। पिरेनीर पर्वत किन दो देशों के बीच में है? तो इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच में है पिरेनीज पर्वत। कौन सी सामुद्रिक नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है? तो कील नहर जोड़ती है उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को। पृथ्वी का, पृथ्वी की भ्रमण गति कितनी है? तो सत्ताईस दशमलव छह किलोमीटर प्रति मिनट। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो लेक सुपीरियर। हिमालय की कौन सी श्रेणी प्राचीनतम है? तो वृहद हिमालय श्रेणी प्राचीनतम है। किसके शासनकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिबंध लगाया गया था? तो जो है आपके लॉर्ड विलिंगटन के शासनकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाया गया था और करीब करीब एक लाख बीस हजार सदस्यों को गिरफ्तार भी किया गया था। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान अप्रैल 2006 में युगांतर नामक साप्ताहिक का प्रारंभ किसने किया था? तो बरिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने युगांतर नामक साप्ताहिक छापा था, उसको प्रकाशित किया था। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान ज्यूरिख स्थित इंटरनेशनल प्री इंडिया कमेटी का अध्यक्ष कौन था? तो जिसने बाद में इंडियन नेशनल पार्टी का प्रारंभ भी किया, तो चंप चंपक रामन पिल्ले जी थे, इन्होंने प्रारंभ की थी भारतीय जो इंडियन नेशनल पार्टी। किस आंदोलन से रविंद्र अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेसिडेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित है? तो स्वदेशी तथा बहिष्कार आंदोलन से संबंधित है। द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भागीदारी किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने। आम जनता के लिए जीवन यापन तथा कार्य की बेहतर स्थितियाँ उपलब्ध कराने के लिए सत्रह, उन्नीस सौ सत्रह में सोशल सर्विस लीग की स्थापना किसने की थी? तो नारायण मल्हार जोशी ने। भारतीय स्वतंत्रता के संघर्ष के दौरान किसने दी इंडियन सोशियोलॉजिस्ट नामक पत्रिका प्रारंभ की? तो श्यामजी कृष्ण वर्मा जी ने। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, भारत विभाजन के संदर्भ में पश्चिमी सीमांत प्रांत के राजनीतिक, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत के राजनीतिक स्वरूप के विषय में खान अब्दुल गफ्फार खान ने क्या घोषणा की थी? तो उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत ना तो भारत के साथ सम्मिलित होगा और ना ही पाकिस्तान के साथ, वरन स्वतंत्र प्रभुता संपन्न पख्तूनिस्तान राज्य बनेगा। ये कहा था किसने? ये कहा था खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा। ये हो गए आपके 300 क्वेश्चन, है ना। आपको पुराने दो पार्ट चाहिए, स्क्रीन पर आपको शो हो जाएंगे, अभी आपको स्क्रीन पर दिखने लगेंगे जैसे ही वीडियो खत्म होगा। अगले पार्ट के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए यदि आपको अगला पार्ट चाहिए हो। आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, खान अब्दुल गफ्फार खान को और किस नाम से जाना जाता था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।